Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और healthy recipe share करने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। आप इस रेसिपी को ब्रेकफास्ट में तो बना ही सकते हैं, साथ ही से डिनर में भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फीलिंग रेसिपी है, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ मैंने एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लिया है। इस बाउल में दो कटोरी मैंने सूजी ऐड की है। आप मोटी या बारीक जो भी आपके पास सूजी अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो कटोरी सूजी हमने ली है इसी बाउल से। एक कटोरी हम दही डालेंगे। दही थोड़ी खट्टी हो तो भी चलेगा, बट बहुत ज़्यादा खट्टी दही का यूज़ मत कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर दही मैंने ऐड कर दिया है और इसी के साथ यहाँ पर ऐड करेंगे कुछ वेजिटेबल्स। आप इसे बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। इसमें आप जो चाहे वेजिटेबल्स आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ वेजिटेबल्स ली है, जैसे प्याज, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और टमाटर। आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं, मटर ऐड कर सकते हैं, बीन्स ऐड कर सकते हैं, कॉर्न ऐड कर सकते हैं। लेकिन कॉर्न और मटर को आप थोड़ा सा बॉईल करके ही डालें और इन सभी सब्जियों को एक एक करके हम ऐड कर देंगे। और ये रेसिपी फ्रेंड बहुत जल्दी बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम टेकिंग नहीं है। आप इसे पहले से प्रिपेयर करके रख सकते हैं और मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। और बहुत healthy recipe भी है। आप देख सकते हैं कितनी सारी वेजिटेबल्स इसमें हमने ऐड की है। और यहाँ पर मैंने सारी वेजिटेबल्स डाल दी है। वेजिटेबल्स को हमें थोड़ा फाइन चॉप करना है। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ हाफ इंच अदरक का टुकड़ा। इसे हमें ग्रेट करके डालना है। ग्रेट करके डालेंगे तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहे तो one tablespoon ginger garlic paste भी डाल सकते हैं। आप इस रेसिपी को पूरी तरीके से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने अदरक को भी ग्रेट करके डाल दिया है। आप इस, इसके साथ बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं बच्चों के लिए भी बना रही हूँ तो इसलिए मैं हरी मिर्च ऐड नहीं कर रही हूँ। और यहाँ पर कुछ मसाले ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड किया है, वन टेबल स्पून चाट मसाला है। आप इसकी जगह थोड़ा लेमन जूस भी डाल सकते हैं। इसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और इन सभी मसालों को और सब्जियों को डालकर हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालना है, पहले मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक इसका थिक सा बैटर रेडी करेंगे। इस रेसिपी को friends आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा healthy recipe है। डे टू डे लाइफ में भी हमें इस तरह की रेसिपीज़ को बनाना चाहिए, जो बहुत जल्दी भी बन जाती है और सब्जियों से न्यूट्रिशन से भरा हुआ है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका एक थिक सा बैटर रेडी कर लेना है।
पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, जिससे आपको थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा। एकदम से ज़्यादा पानी ना डालें। और यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि बैटर बिल्कुल थिक है। यहाँ पे हमें रनिंग बैटर नहीं रखना है, बिल्कुल थिक बैटर रखना है। ये देखिए मैं आपको स्पून से दिखाती हूँ, इस तरीके का हमें बैटर रखना है। अभी इसे थोड़ा सा हम रेस्ट के लिए रखेंगे। तो सूजी है जो पानी ऑब्जॉर्ब करती है तो ये थोड़ा सा ठीक हो जाएगी। इसे लिड लगाकर हम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे सूजी थोड़ी सी फूल जाए। आप चाहे तो इसे साथ के साथ भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर रख देंगे तो सूजी थोड़ी सी अच्छे से फूल जाएगी, तो जो रेसिपी है बहुत ही अच्छी बनकर निकलेगी। और यहाँ 10 से 15 मिनट का टाइम हो गया है, तो एक बार फिर से इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। और आप देख सकते हैं सूजी थोड़ी फूल गई है, इसलिए बैटर थोड़ा और गाढ़ा हो गया है। तो आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर ये देखिए मैं डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा आता है उसका यूज़ कर रही हूँ। और इसे डालकर भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा पानी डालकर इसे एक्टिवेट कर लेते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप इनो या सोडा दोनों का ही यूज़ नहीं करना चाहते तो सूजी को आप थोड़े ज़्यादा टाइम के लिए फूलने के लिए रख दें। इससे जो बैटर होगा वो अच्छे से फूल जाएगा और जो आपकी रेसिपी है बहुत ही अच्छी बनेगी। आपको सोडा या इनो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने पूरे बैटर में अच्छे से सोडा मिक्स कर दिया है। ये बनाना शुरू करते हैं। यहाँ गैस पर एक पैन रखेंगे। पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल को डालकर थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और इसे पैन में अच्छे से फैला देते हैं, जिससे बैटर हमारा चिपके नहीं। इसे आप नॉर्मल आयरन तवे पर भी बना सकते हैं। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी सरसों सीड्स, जो ये ब्लैक सीड आती है वो, और इसी के साथ थोड़े से कढ़ी पत्ता ऐड करेंगे, जो इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। आप चाहे तो इस तड़के को रेडी करके पूरे बैटर में भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बनाएँगे तो टेस्ट और भी ज़्यादा आएगा। तड़का हमारा थोड़ा सा क्रैकल हो जाए, इसमें हम बैटर डालेंगे। वन लेडल भर के पूरा बैटर लेंगे और उसे इस तरीके से डालकर थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे। ये मोटा मोटा ही बनता है फ्रेंड्स, इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया जाता। इस तरीके से डालकर ऊपर हमें इसे एक लिड से कवर कर देना है। जब ऊपर की सरफेस ड्राई हो जाएगी तब हम इसे पलटेंगे। ये देखिए, एक से डेढ़ मिनट में ये ऊपर का सरफेस अच्छे से ड्राई हो जाता है तो हम इसे दूसरी साइड को फ्लिप कर देंगे। बहुत ही आराम से होता है, कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। आप इस रेसिपी को फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी बने थे, बहुत पसंद आएगी आपको और बच्चे भी बहुत ही खुशी खुशी खाते हैं। और यहाँ पर वन टेबल स्पून ऑयल लेकर इसको सभी साइड से डाल देंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। वैसे इस साइड से भी लिड से कवर कर देते हैं ताकि ये जल्दी पक जाए।
इसे लिड से कवर करके एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगता है और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। और चलिए दूसरी साइड भी चेक कर लेते हैं और इसे हम अच्छे से एक बार फ्लिप करके देख लेते हैं ये दूसरी साइड से अच्छे से पका है या नहीं। वैसे ये बहुत ही जल्दी पक जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। और आप देख सकते हैं दूसरी साइड से भी बहुत ही अच्छे से पक गया है। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा और ब्राउन कर सकते हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये देखिए फ्रेंड, इसी तरीके से सभी हमें बनाकर रेडी कर लेने हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा यम्मी रेसिपी है। इसे बच्चों के लिए, हस्बैंड के लिए लंच में भी प्रिपेयर कर सकते हैं। पर मैंने बनाकर रेडी कर लिए हैं। आप इसे टमाटो केचप के साथ या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इसके साथ सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ती और ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। friends, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, take care.